Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 41। A hollow garden roller 63 centimeter wide with a girth of 440 centimeter is made of 4 centimeter thick iron. Find the volume of the iron. तो ये कह रहा है क्या कि एक गार्डन रोलर है, ठीक है, और उस गार्डन रोलर का जो वाइडनेस है वो 63 सेंटीमीटर है। अच्छा, यहाँ पे वाइड बोल रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ ना कि जो गार्डन रोलर होते हैं आप जो चलाते हैं तो इसमें यहाँ पर ऐसे बधा होता है, ठीक है, मतलब ऐसे करके बना होता है ऐसे, तो आप इसे यहाँ पर यहाँ पर हाथ पकड़ करके आप रोल करते हैं इसको आगे पीछे, ठीक है। तो इसका जो वाइडनेस है वो यहाँ पर ऐसे बोला जाता है कि मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो लेंथ है ना उसको बोलेंगे कि इतना वाइड है। तो ये जो लेंथ है वही मतलब लेंथ ऑफ मतलब हाइट ऑफ द सिलेंडर हो जाता है, है कि नहीं। इस रोलर का रोलर का जो है ये सिलेंडर बन जाएगा वाइड, तो ये हो जाएगा आपका 63 सेंटीमीटर, यही दिया हुआ है 63 सेंटीमीटर यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है। अब बोला कि with a girth of 440 centimetre. Girth, देखिए नया वर्ड यहाँ यूज हो रहा है गर्थ। गर्थ का मतलब होता है कि इस सिलेंडर को हम चारों तरफ से यदि पकड़ेंगे ऐसा हाथ से तो कितना मतलब लंबा होगा ये, मतलब कि इसका सरकमफ्रेंस कितना होगा, ठीक है। ये जो आपका रूलर है इसका सरकमफ्रेंस कितना है उसी को बोलते हैं गर्थ, ठीक है। तो वो दे दिया है 440 सेंटीमीटर। अब ये बना हुआ है 4 सेंटीमीटर थिक आयरन से, मतलब कि ये जो यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो लंबाई है ना वो 4 सेंटीमीटर है, 4 सेंटीमीटर है यहाँ से लेकर यहाँ तक, मतलब जो मोटाई है इसकी बना हुआ है, बीच में ये तो खाली है, ये जो व्हाइट वाला बना है ना वो एकदम हल्लो है मतलब, ओके। अब कह रहा है कि find the volume of the iron, तो जिस आयरन से बना हुआ है ये उसका वॉल्यूम बताना है। तो देखिए वॉल्यूम बताना है मतलब क्या, इसका निकालना है आपको हालो सिलेंडर का वॉल्यूम एक्चुअली निकालना है। तो यहाँ पर ये वाइड यहाँ पर दे दिया है 4 सेंटीमीटर इतना, और इसका रेडियस, इंटरनल रेडियस और आउटर रेडियस नहीं दिया हुआ है। तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर जो ये दिया हुआ है गर्थ जो दिया हुआ है, गर्थ से हम निकाल लेंगे आउटर रेडियस, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर 440 सेंटीमीटर क्या दिया हुआ है, गर्थ मतलब सरकमफ्रेंस। चलिए सॉल्व करते हैं। पहले हम निकालते हैं कैपिटल आर और उसके बाद निकालेंगे स्मॉल आर, उसके बाद निकालेंगे वॉल्यूम, क्योंकि हाइट तो दिया है 63 दिया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि we know that given that given that girth of the garden roller, girth of the garden roller वो दिया हुआ है कितना, 440 सेंटीमीटर। यहाँ पे गर्थ का मतलब हो गया circumference, means 2 pi r is equal to, अच्छा यहाँ पे स्मॉल आर यूज नहीं करेंगे आप, यहाँ पे यूज करेंगे कैपिटल आर, ठीक है। 2 pi capital R is equal to 440 centimetre. Capital R क्यों यूज कर रहा हूँ मैं, क्योंकि यहाँ पर आपको यहाँ से लेकर के सेंटर से लेकर के पूरा इतना यहाँ तक मिलेगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक मिलेगा कैपिटल आर, रेडियस, तब जाकर मिलेगा आपको आउटर का आउटर मतलब सरकमफ्रेंस, आउटर सरकमफ्रेंस, ठीक है। तो यहाँ पर 440 वही दिया हुआ है गर्थ, गर्थ का मतलब कि बाहर से कितना सरकमफ्रेंस इसका है। ओके, तो यहाँ पर मिलाएँगे आपको कर लेंगे टू इंटू ये ट्वेंटी टू बाई सेवन हो गया into capital R equal to हो गया फोर हंड्रेड फोर्टी। तो यहाँ से आप कैपिटल आर निकाल सकते हैं, कैपिटल आर इक्वल हो जाएगा four hundred forty multiplied by seven upon ये डिवाइड कर देंगे टू इंटू ट्वेंटी टू से, तो देखिए यहाँ पे कट जाएगा पूरी तरह से ये, तो मिल जाएगा टेन और ये कट के आएगा सेवेंटी सेंटीमीटर। तो आपका निकल गया कैपिटल आर सेवेंटी सेंटीमीटर। अब यहाँ पर देखिए फोर सेंटीमीटर का ये वाइडनेस है, तो हम क्या कर लेंगे, इंटरनल रेडियस निकाल लेंगे। तो स्मॉल are हो जाएगा आउटर रेडियस में से माइनस कर देंगे थिकनेस, मतलब थिकनेस यहाँ पर दिया हुआ है फोर सेंटीमीटर थिक, यहाँ पर लिख देते हैं थिकनेस, ठीक है। थिकनेस इज इक्वल टू हो जाएगा capital R means seventy minus thickness आपका फोर है, मीन्स अब आ गया सिक्सटी सिक्स सेंटीमीटर, राइट। अब हमने निकाल लिया आउटर रेडियस और outer radius and inner radius, उसके बाद से क्या करना है, वॉल्यूम निकाल लेना है बस। तो यहाँ पर so volume of iron, volume of the iron मतलब जिससे ये बना हुआ है उसी का निकालना है वॉल्यूम ऑफ द आयरन। तो ये होगा pi capital R square minus small R square into H height. तो पाई की वैल्यू जो है ट्वेंटी टू बाई सेवन है into R square minus small R square means यहाँ पर हो जाएगा सेवेंटी का स्क्वायर माइनस सिक्सटी सिक्स का स्क्वायर इंटू हाइट जो है लेंथ ऑफ द रूलर हो जाएगा, means wideness of the ruler means sixty three. अब यहाँ से आप देखिए सेवन हो जा सेवन और सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री कर सकते हैं, और यहाँ पर ट्वेंटी टू इंटू यहाँ पर देखिए एक्सपेंड कर दीजिए, यहाँ पर करिएगा इस तरीके से कि R square minus small R square equal होता है capital R minus small R in bracket and capital R plus small R, मतलब A square minus B square का जो फॉर्मूला होता है उसका यूज करके हम यहाँ पर ब्रेक कर लेंगे। यहाँ ब्रेक करेंगे तो पहले माइनस कर लेते हैं तो मिलेगा फोर, ठीक है, सिक्सटी सिक्स में, ठीक है, फोर मिलेगा माइनस करने पर, और प्लस करने पर क्या मिलेगा, मिलेगा आपको सिक्स and thirteen, one hundred thirty six into nine. इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा क्या, देखिए नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ओके फोर यहाँ पे ऐसे कर लेते हैं, देखिए यहाँ पे हो जाएगा एट्टी एट, यहाँ पे हो जाएगा एट्टी एट, और यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, खैर एटी एट में पहले नाइन से करते हैं तो एटी एट में पहले, अच्छा इसको फिर से लिख देते हैं यहाँ पे नाइन इंटू, सॉरी क्या कर रहा हूँ, okay into nine multiplied by one hundred thirty six. तो यहाँ पर एटी एट में पहले नाइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन एट जा टू सेवन बचा, नौ नाइन एट जा seventy two, seventy two and seven seventy nine, seven hundred ninety two, और इसमें मल्टीप्लाई करना है वन हंड्रेड थर्टी सिक्स से, ठीक है, ये लास्ट में तो सिक्स टू जा ट्वेल्व का टू बचा, वन कैरी ओवर, and nine six जा fifty four and fifty four and three six, fifty four and six, sixty हो जाएगा, सिक्सटी वन, सिक्सटी वन हो जाएगा और सिक्स कैरी ओवर अगेन। यहाँ पर ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे तो nine three twenty seven, twenty seven and two and six seven जा फोर्टी टू, मतलब आ जाएगा forty four, forty four, forty four and fifty one and seventy one, seventy one and six, seventy seven, seventy seven का सेवन, सेवन कैरी ओवर एंड सेवन थ्री जा करेंगे तो ट्वेंटी वन और नाइन हो जा नाइन, मीन्स हो जाएगा thirty, thirty and seven, thirty seven का seven and three carry over and seven seven and seven and three ten, means इतना आ जाएगा। खैर मतलब थोड़ा सा टफ था कैलकुलेशन। और ये हो जाएगा one ten lakh seven thousand seven hundred thirteen, sorry twelve, ये हो जाएगा ट्वेल्व। तो इतना क्या हो जाएगा centimetre cube. This will be the volume of iron by which this roller has been made. Okay, thank you so much for watching. Bye.